सेना की कॉमबेट यूनिफॉर्म में हुआ बदलाव अब कुछ ऐसा होगा जवानों का लूप हम बताएंगे आपको इस वीडियो में जैहीं दोस्तों UHQ आर्मी रिलेशन भरती यूटूब चनल में आपका स्वागत है तो दोस्तों जैसे कि एक खबर निकलकर आ रही है इंडियन आर्मी की न्यू यूनिफॉर्म अब तयार होने जा रही है तो दोस्तों इंडियन आर्मी के करीब 13 लाक सेनेगों अब नई वर्दी मिलने जा रही है यह वर्दी डिजीटल पैटरेंट पर आधारित सेना की नई यूनिफॉर्म का पहला लुक अगले साल यानेगी 15 जनवरी 2022 को होने वाली आर्मी डे परेड जोगी आर्मी डे होता है 15 जनवरी को उस दिन आपको दिखाई जाएगी रिपोर्ट के मताबित हैं मौजूद समय की यूनिफॉर्म के मकाबले अधिक हल्की और मौसम के अनुरूब और विशम परिस्थितियों में भी तहने लाइक है ये वर्दी और दोस्तो टाइमस ओफ इंडिया की रिपोर्ट के निवसार सेना की ये नई वर्दी कई ऐसे रंगों को इस्तिमाल किया गया है जोगी सैनिक छिपने में मदद करेंगे अपने सैनिक जैसे युद्ध पर जाते है तो उन्हें जो वर्दी है अपने छुपाने में मदद करेंगी इनको पहना हुआ सैनिक दुस्मन की नजर में आने से बच पाएगा इस कॉम्बिनेट यूनिफॉर्म को तियार करने के लिए सरकार ने National Institute of Fashion Technology NIFT से भी विचार किया है उनसे भी बात करी है साथ ही अन्य देशा की सेना की जो यूनिफॉर्म है उन पर भी जाच करी है उनके रंग रूप को भी देखा हुआ है तो उसी हिसाब से आपकी जो इंडियन आर्मी की न्यू वर्दिय वो तयार होगी तो और रिपोर्ट के मताविश सेना की नई केमबेट यूनिफॉर्म की शर्ट को ट्राउजर के बाहर करके पहना जाएगा तो दोस्तो आपकी ये वर्दी है इसका मुख्य उद्देश जो है एक जैसे की एक अफसर न भी बताया है कि इस नई वर्दी का मुख्य उद्देश गर्मी और सर्दिय दोनों ही अराम दायक एहसास कराना है तो जवानों को कुछ भी दिक्कत ना हो इसके लिए आर्मी जो है डिफेंस नई वर्दी लेकर आ रही है हमारे सोल्जर्स के लिए जिसमें की उन्हें अराम महसूस हो लाबदायक हर मोसम में सर्दी होया गर्मी उन्हें अराम महसूस किया जाए तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपसे यही बताना चाहरा था कि आपकी जो 15 जनवरी को यह वर्दी लोन चोगने वाली है एक तरीका से तो यह 15 जनवरी को आर्मी डे परेड जिस दिन होगी उस दिन आपको यह वर्दी देखने को मिलेगी सभी जवानों पर यह वर्दी की जान करें देते रहते हैं तो प्लीज यूटूब को चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक चीबू कर देना तब तक के लिए धन्यवाद जय हिद जय बहरत